कक्षा 10 का अध्याय 10 प्रकाश भाग 2 अपवर्तन। इससे पहले हमने परावर्तन के बारे में पढ़ा था, जिसमें था कि प्रकाश की किरणें किसी सतह से टकरा के वापस उसी माध्यम में आती हैं, तो वो क्या था? प्रकाश का परावर्तन। अब हम पढ़ेंगे उससे आगे अपवर्तन। अपवर्तन में क्या होगा कि प्रकाश की किरणें माध्यम बदलेंगी। आपने कई बार देखा होगा कि जब आ, हम कोई गिलास पे या इस तरह की चीज होती है तो उसमें मुड़ी हुई दिखाई देती है। जैसे आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे पेंसिल डाल दी हमने पानी के अंदर तो ये मुड़ी हुई दिखाई देती है। आपने हाथ भी बाल्टी के अंदर डाल के देखा होगा कई बार, वो भी क्या होता है जैसे ऊपर की तरफ आया हुआ। ये सब होता है प्रकाश के अपवर्तन के कारण। क्या है प्रकाश का अपवर्तन? प्रकाश का एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर अपने पथ से विचलित हो जाना। विचलित हो जाना यानी कि वो सीधी रेखा में जैसे हमने पढ़ा था प्रकाश गति करता है, परंतु क्या होगा जब वो माध्यम बदलेगा। जैसे यहां पे हम मान सकते हैं कि ये जो है ये हमारा मान लिया हमने हवा का माध्यम था और ये नीचे इसके अंदर पानी भरा हुआ है, तो वो जैसे ही हवा से पानी के अंदर प्रकाश की किरणें जाएंगी तो अपने पथ से विचलित हो जाएंगी, मुड़ जाएंगी, जिसको हम क्या कहते हैं? प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। इसको समझना चाहें तो हम एक कांच की एक स्लैब लेंगे और उससे देखेंगे कि अपवर्तन किस तरीके से होता है। तो उसके लिए जैसे वहां पे हमने किरणें पढ़ी थी, यहां पे भी अलग-अलग प्रकार की किरणें होंगी। जो किरण आती है उसको क्या कहेंगे हम? आपतित किरण। और जो अपवर्तन होगा, ये देखिए कांच की स्लैब थी, इस स्लैब ये हमारे पास वायु है जो ऊपर का माध्यम है और जो दूसरा माध्यम है वो कांच है। तो प्रकाश की किरण जैसे ही कांच में आती है तो वो अपने पथ से विचलित हो जाती है। तो ये आपतित किरण होगी, किरण ए, और किरण बी जो है वो क्या है? अपवर्तित, उसको क्या कहेंगे हम? अपवर्तित किरण। और जो आपतन बिंदु, जो आपतन बिंदु ये बिंदु होता है जिसके ऊपर आपतित किरण मिलती है, और ये है अभिलंब, जिस बिंदु के ऊपर अभिलंब बनाया जाता है इसके ऊपर 90 डिग्री का हम कोण बनाते हैं उसको अभिलंब कहते हैं। आपतित किरण अभिलंब के साथ जो कोण बनाएगी, यहां पे ये कोण बनाया किसने? आपतित किरण ने, किसके साथ? अभिलंब के साथ। तो ये कोण जो होता है इसको हम कहते हैं आपतन कोण। और जो अपवर्तित किरण अभिलंब के साथ कोण बनाएगी उस कोण को हम कहेंगे अपवर्तन कोण। तो ये हो गया हमारे पास अपवर्तन कोण। तो दो प्रकार के कोण बने, कौन कौन से? आपतन कोण और अपवर्तन कोण। आपतन कोण को आई से लिखते हैं और अपवर्तन कोण को हम लिखेंगे आर से। प्रकाश के अपवर्तन के नियम, वहां परावर्तन के नियम पढ़े थे, यहां पे अपवर्तन के नियम क्या क्या होंगे। पहला, आपतित किरण अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब सदैव एक ही तल में होंगे। ये वहां पे भी था, ये यहां पे भी है। दूसरा थोड़ा सा उससे अलग है, ये क्या कहता है, प्रकाश के निश्चित रंग तथा निश्चित माध्यमों के लिए। इसका मतलब क्या हुआ, यदि हम प्रकाश का लाल रंग लेते हैं तो हमेशा क्या लेना चाहिए, लाल रंग ही, मतलब दोनों माध्यम में, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाए तो भी रंग में परिवर्तन ना हो। तो ये ध्यान रखना है हमने कि प्रकाश का रंग क्या है, एक जैसा है, तो एक जैसा रंग रखना है। और उन्हीं माध्यमों के लिए, जैसे हमने लिया पानी और हवा अपने चारों तरफ है ही, तो माध्यम कौन कौन से हो गए, हवा और पानी। तो उन्हीं निश्चित माध्यमों के लिए हमें ध्यान रखना है। वो क्या कहता है कि प्रकाश के निश्चित रंग तथा निश्चित माध्यमों के लिए आपतन कोण की ज्या, आपतन कोण की ज्या, ज्या मतलब अब तुमने कोण पढ़े होंगे, साइन, कोस, टेंजेंट, तो जो साइन होता है उसको बोला जाता है ज्या। तो यहां पे आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात सदैव क्या होगा, स्थिर होगा। यानी कि आपतन कोण कौन है, आई, और अपवर्तन कोण है, आर। तो इन दोनों की ज्या, आपतन कोण की ज्या साइन आई, अपवर्तन कोण की ज्या साइन आर, वो क्या होगा, एक स्थिरांक होता है। स्थिरांक का मतलब उसमें परिवर्तन नहीं होगा, वो उन दो माध्यमों के लिए और उस रंग के लिए सदैव एक जैसा ही रहेगा। तो ये उसको हम कहते हैं स्थिरांक, को एन से लिखा जाता है। ये क्या कहता है, इस स्थिरांक के मान को दूसरे माध्यम का, ध्यान से समझना इस बात को, दूसरे माध्यम का पहले माध्यम की के सापेक्ष अपवर्तनांक या इंग्लिश में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। किसका, दूसरे माध्यम का पहले माध्यम के सापेक्ष, जिससे किरण आ रही है और जिस में जाएगी, तो जिस माध्यम में जाएगी वो दूसरा माध्यम है, जिस माध्यम से आ रही है वो पहला माध्यम है। तो ये क्या है, दूसरे माध्यम का पहले माध्यम के सापेक्ष रिफ्रैक्टिव इंडेक्स या अपवर्तनांक है। चलिए अब अपवर्तनांक को थोड़ा सा और समझते हैं। दो माध्यमों के युग्मक के लिए अपवर्तनांक का मान दोनों माध्यमों में प्रकाश की चाल पर निर्भर करता है। होगा क्या कि हमारे पास दो माध्यम हैं, दोनों माध्यमों में प्रकाश की चाल अलग हो सकती है, उसके बारे में थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे। तो उस प्रकाश की चाल में परिवर्तन के कारण ही जो प्रकाश की किरण है वो अपने पथ से विचलित हो जाती है, जिसको हमने अपवर्तन कहा था। तो यहां पे क्या हो रहा है, उसी प्रकाश की चाल के कारण वो प्रकाश की किरणें मुड़ती है।
अब क्या होगा, यदि प्रकाश की किरण माध्यम एक से माध्यम दो में प्रवेश कर रही है, इसको हमने क्या माना है, माध्यम एक लिखा हुआ है और माध्यम दो, ये माध्यम दो है, माध्यम एक से माध्यम दो के अंदर प्रवेश कर रही है। तो मान लीजिए कि प्रकाश की चाल माध्यम एक, जो पहला माध्यम है, इसमें हम मान लेते हैं कितनी है, v1, यहां पे लिख दे v1, तथा माध्यम दो में इसकी चाल हो जाती है v2। जो माध्यम दो था इसमें चाल कितनी मान ली हमने, वो v2 हो जाती है। तो माध्यम दो का माध्यम एक के सापेक्ष अपवर्तनांक माध्यम एक में प्रकाश की चाल, तो अब यही तो निकाला था कि माध्यम दो का माध्यम एक, तो क्या करेंगे, माध्यम एक में प्रकाश की चाल तथा माध्यम दो में प्रकाश की चाल के अनुपात द्वारा व्यक्त किया जाता है। तो देखो एन दो एक, इसका मतलब क्या है, माध्यम दो का माध्यम एक के सापेक्ष अपवर्तनांक क्या होगा, माध्यम एक में प्रकाश की चाल बटे माध्यम दो में प्रकाश की चाल। माध्यम एक का माध्यम दो के सापेक्ष अपवर्तनांक, ये तो किसका था, माध्यम दो का माध्यम एक के, माध्यम एक का माध्यम दो के क्या होगा, इससे उल्टा लिख दो, ये एन टू वन था तो उसको किससे लिख देंगे, एन वन टू से। तो ये ध्यान रखो, जिस के सापेक्ष निकाल रहे हैं तो उसको हमेशा पहले और जिसके बाद में उसको बाद में। तो यानी कि प्रकाश की किरण जिस माध्यम से आएगी उसको बाद में और जिस में जाएगी उसको पहले, तो इस तरीके से लिखा जाता है। तो यानी कि V2 बटा V1। निरपेक्ष अपवर्तनांक कुछ अलग-अलग प्रकार के द्रव्यात्मक माध्यमों के दिए गए हैं। और यहां पे एक चीज ध्यान रखनी है कि एक माध्यम निर्वात या वायु है, क्योंकि हमने कहा था सापेक्ष निकालेंगे तो दो तो माध्यम चाहिए ना, उन दोनों में से यहाँ पे एक तो माध्यम आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देगा और जो दूसरा माध्यम हम मान रहे हैं वो क्या है, या तो वो वायु है या वो निर्वात है। निर्वात का मतलब वैक्यूम, जहां पे कोई वायु या नहीं होती इस तरह की। तो एन एम मीडियम के लिए किसी भी मीडियम में तो क्या होगा, वायु में प्रकाश की चाल बटा माध्यम में प्रकाश की चाल, ये उसके लिए सूत्र उपयोग करेंगे हम, और कैसे होता है वो देखते हैं। तो देखिए वायु का जो होगा वो अपवर्तनांक कितना होता है, एक दशमलव जीरो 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 तीन, यानी कि लगभग वायु ही मान के चलें, क्योंकि वायु और हम यहाँ पे किसके रिस्पेक्ट में, वैक्यूम के रिस्पेक्ट में। अगर वायु के रिस्पेक्ट में होता तो वन हो जाता है यहाँ पे। खैर बर्फ का एक दशमलव तीन एक, जल एक दशमलव तीन तीन, अल्कोहल एक दशमलव तीन छह। जितना अपवर्तनांक ज्यादा उसमें प्रकाश की किरण उतनी ही ज्यादा मुड़ेगी।
तो यहाँ पे देखो, बर्फ जल के मुकाबले जल में ज्यादा मुड़ती है, बर्फ में कम मुड़ती है। इसी तरीके से बढ़ते चलेंगे, क्राउन कांच एक दशमलव पांच दो, कनाडा बाल्सम ये भी एक प्रकार का कांच ही है, तो ये कितना होता है एक दशमलव पांच तीन, नमक में एक दशमलव पांच चार, और इस तरीके से हीरे तक पहुंचे तो कितना बन जाता है दो दशमलव चार दो, जो कि प्रकाश की किरण को बहुत ज्यादा मोड़ देता है। और आगे बढ़ते हैं कि किस तरीके से प्रकाश का अपवर्तन होता है, उस चीज को अब समझते हैं। देखो, दो प्रकार के माध्यम होते हैं। अभी हमने पढ़ा कि प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाएगी तो अपने पथ से विचलित हो जाएगी। विचलित हुई थी उसकी गति में परिवर्तन के कारण। अब गति में परिवर्तन क्यों आया? क्योंकि कोई भी माध्यम होता है वो अलग-अलग कणों से मिलकर बना हुआ होता है। अब कण कितने पास हैं या कितने दूर हैं उसके ऊपर निर्भर करता है कि प्रकाश की चाल क्या होगी। एक सीधा सा उदाहरण हम यहां पे ये मानते हैं कि आप यूं मान के चलिए कि आपके सामने बहुत सारे लोग खड़े हैं, भीड़ है बहुत सारी, एक उसमें से आपको चलना पड़े, और एक यूं मानिए आपके सामने कोई इक्का दुक्का, कोई कोई यहां पे है, कोई बहुत दूर है, इस तरीके से लोग खड़े हैं। तो दोनों स्थिति में जिसमें ज्यादा लोग खड़े हैं वहां पे आपकी चाल कम हो जाएगी, क्योंकि आपको उनके बीच से गुजरना पड़ेगा, और जहां पे बहुत दूर दूर हैं वहां पे तुम्हारी चाल थोड़ी सी ज्यादा होती है। क्यों? क्योंकि वहां पे टकराने की स्थिति कम हो जाती है। ऐसा ही होता है यहाँ पे इन माध्यमों के साथ भी। यहाँ पे क्या है, हमारे पास दो प्रकार के माध्यम हैं, एक विरल और एक सघन। सघन वो जिसमें पदार्थ के कण नजदीक नजदीक होते हैं, और विरल वो जिसमें पदार्थ के कण दूर दूर होते हैं। तो क्या होगा, प्रकाशिक सघन माध्यम। प्रकाशिक सघन माध्यम का मतलब प्रकाश के लिए कौन सा माध्यम सघन है, जिसके कण नजदीक नजदीक होंगे वो सघन हो जाएगा, और जिसके कण दूर दूर होंगे वो क्या हो जाएगा वहां पे विरल माध्यम। तो क्या होगा, दो माध्यमों की तुलना करते समय, ये लिख दिया मैंने सारी सारी चीजें आप पढ़ सकते हैं इसमें। दो माध्यमों की तुलना करते समय अधिक अपवर्तनांक वाला माध्यम दूसरे की अपेक्षा प्रकाशिक सघन होता है। जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएगी, ये विरल है, और दूसरा नीचे हम मान लेते हैं ये क्या है, सघन है। तो विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएगी तो आप देख सकते हैं प्रकाश की किरण को इस तरीके से जाना चाहिए था, परंतु माध्यम हो गया तो अब वो इस तरफ मुड़ गई है। तो इसका मतलब प्रकाश की किरण जब सघन, विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएगी तो अभिलंब की ओर मुड़ जाएगी। सघन माध्य-, विरल माध्यम से सघन में जाएगी तो अभिलंब की ओर मुड़ जाएगी। इसके विपरीत जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम, ये जो नीचे माध्यम है इसको हम विरल कह देते हैं कि ये माध्यम विरल है, तो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी तो देखिए प्रकाश की किरण को इस तरीके से जाना चाहिए था, परंतु वो इस तरीके से ना जा करके ऊपर की तरफ मुड़ती है तो अभिलंब से परे मुड़ जाती है। तो प्रकाश की किरण किस तरफ मुड़ जाएगी? अभिलंब से परे। ये मेरे पास एक लाइट सोर्स है जिससे प्रकाश निकलेगा, ऑन कर दे, कर दिया। ये प्रकाश की किरण जा रही है। देखिए दो माध्यम हैं, एक माध्यम ऊपर की तरफ हवा ली गई है और नीचे की तरफ पानी लिया गया है। तो आप देख रहे हैं प्रकाश की किरण मुड़ गई, अपने पथ से विचलित हो गई। क्या हो अगर मैं यहां पे जो ऊपर वाला माध्यम था वो हवा रखूं और जो नीचे वाला माध्यम है उसको भी हवाई कर दूं, तो यहां पे माध्यम बदल के देखते हैं। जब माध्यम एक ही है तो प्रकाश की किरण सीधी चल रही है। अब नीचे वाले माध्यम को मैं थोड़ा सा सघन बनाने की कोशिश करता हूं, यहां पे मैं पानी लेता हूं, तो देखिए पानी जैसे ही लिया तो ये सघन था, ऊपर वाला विरल था, तो प्रकाश की किरण जो सीधी जा रही थी अब थोड़ी सी नीचे की तरफ मुड़ गई। और सघन बनाने की कोशिश करते हैं, मैं यहां पे इसकी सहायता से इसको और सघन बना दूं, देखो जा रही है इस तरीके से। जितना माध्यम सघन होता जाएगा अभिलंब की ओर मुड़ेगी, और जितना माध्यम विरल होता जाएगा अभिलंब से परे मुड़ना शुरू कर देती है। तो इसका मतलब प्रकाश जितना सघन होगा उसका अपवर्तन भी उतना ही होगा और उन दो माध्यमों का अपवर्तनांक भी उतना ही ज्यादा होता चला जाएगा।